अस्सलाम वालेकुम। तो स्वागत है आप सभी का Gyapan Academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। फाइनली आज के इस वीडियो में हम लोग Urdu Grammar के मात्र दो टॉपिक कवर करने वाले हैं। जी हाँ, पहले टॉपिक का नाम है nazm और दूसरे टॉपिक का नाम है gazal. बस यही दोनों टॉपिक कवर होगा आज के इस वीडियो में। लेकिन ये टॉपिक काफ़ी इंपॉर्टेंट है, चाहे टेंथ हो, ट्वेल्थ हो, ग्रेजुएशन हो या फिर कोई भी एंट्रेंस या फिर कोई भी कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम क्यों ना हो, हर एग्ज़ाम के लिए इंपॉर्टेंट होता है। और मुझे ये चीज़ बताने की भी ज़रूरत नहीं है क्योंकि आप लोग बेहद समझदार हैं, समझते हैं कि हाँ ये टॉपिक इंपॉर्टेंट है, तभी तो मैं आप लोगों को पढ़ा रही हूँ ना। अगर इंपॉर्टेंट नहीं होता तो नहीं पढ़ाती। तो चलिए ज़्यादा बात ना करते हुए फटाफट वीडियो को स्टार्ट करते हैं, क्योंकि समय जो है ना, वक्त काफ़ी मूल्यवान होता है। आप लोगों का समय बचाने के लिए मैं पहले से ही बोर्ड पर लिख दी हूँ जो भी डिफिनेशन वगैरह होता है, ताकि समय कम लगे और कम समय में हम लोग बहुत कुछ सीख सकें। चलिए स्टार्ट करते हैं without any delay, let's go to start. सबसे पहले हम लोग समझते हैं nazm को। आप लोग जानते होंगे कि nazm को हिंदी में कहा जाता है कविता और इंग्लिश में कहा जाता है पोएम। जी हाँ, और nazm gazal को एक साथ पढ़ाने के पीछे मेरा मकसद क्या है वो आप लोगों को आगे चलकर पता चलेगा। चलिए सबसे पहले समझते हैं nazm. Nazm जो है ना, ये अरबी ज़बान का लफ्ज़ है जिसका मानी होता है पिरोना, मोती को तागे में पिरोना, यानी कि मोती को धागे में पिरोना या फिर ज़ब्त करना। लड़की मैं लिख दी हूँ, अच्छा गलती से लड़की नहीं रहेगा, लड़ी, ठीक है। nazm का एक और मतलब होता है लड़ी, शेर, बंदोबस्त। ये जितना भी है ना, ये nazm का मानी है, यानी कि अर्थ है। nazm अरबी ज़बान का लफ्ज़ है, याद रखिएगा। और nazm जो है ना, वो फ़ारसी ज़बान से, मतलब nazm की nazm लिखे लिखना स्टार्ट हुआ था यूँ आप कह सकते हैं फ़ारसी ज़ुबान में, यानी कि फ़ारसी भाषा में, और फ़ारसी से होकर उर्दू भाषा में nazm आया। उसी तरह gazal की बात कर लें तो gazal भी क्या है, अरबी ज़ुबान का ही लफ्ज़ है जिसका मानी होता है औरतों से बातें करना या फिर औरतों की बातें करना। gazal भी अरबी ज़ुबान का ही लफ्ज़ है, याद रखना है। nazm भी अरबी भाषा का लफ्ज़, अरबी ज़ुबान का लफ्ज़, और gazal भी अरबी भाषा का लफ्ज़ है जिसका मतलब क्या होता है, gazal का मतलब होता है औरतों से बातें करना या फिर औरतों की बातें करना। और gazal भी ना फ़ारसी ज़ुबान से उर्दू ज़ुबान में आया है, यानी कि gazal लिखने की रिवायत मतलब सबसे ज़्यादा फ़ारसी ज़ुबान में थी, ठीक है। तो फ़ारसी से होकर उर्दू ज़ुबान में आया gazal आई। मतलब gazal तो इस तरह देखा जाता है तो मुअन्नस ही है, स्त्रीलिंग है, तो nazm भी स्त्रीलिंग है, मुअन्नस ही है। तो समझते हैं यहाँ पर nazm भी अरबी ज़ुबान का लफ्ज़ है और ये भी फ़ारसी से होकर उर्दू ज़ुबान में आई nazm, और gazal भी फ़ारसी से होकर उर्दू ज़ुबान में आई, ठीक है। अब बात करते हैं nazm और gazal में फ़र्क क्या है आखिर। तो nazm उस कलाम को कहते हैं जिसका कोई ना कोई एक मौजू होता है और यह किसी ना किसी उन्वान के तहत लिखी जाती है।
Nazm उस कलाम को कहते हैं जिसका कोई ना कोई एक मौजू होता है और ये किसी ना किसी उन्वान यानी कि टाइटल के तहत लिखी जाती है। ज़रा हम लोग इसको और डीपली समझते हैं एकदम विस्तार से, क्योंकि आप लोगों को कुछ का समझ में आया होगा और कुछ का नहीं भी आया होगा, ठीक है। तो और इसको हम लोग अपनी भाषा में समझने की कोशिश करते हैं। देखिए, Nazm जो है ना शेर व शायरी के अंदाज़ में ही लिखी जाती है, बस Nazm का जो उन्वान है ना, टाइटल, वो फिक्स रहता है और टाइटल के हिसाब से ही Nazm लिखा जाता है। जैसे कि एक Nazm है बिजली का खम्बा, तो बिजली का खम्बा क्या है? टाइटल। Nazm का टाइटल क्या है? उन्वान बिजली का खम्बा। और टाइटल पढ़कर आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि उस Nazm में किस बारे में बात की गई होगी। और विजुअली बात है, बिजली का खम्बा नाम का Nazm है, यानी कि उस Nazm में बिजली के खम्बे से रिलेटेड ही बात की गई होगी। तो उसी तरह Nazm उसी को तो कहते हैं जिसका कोई ना कोई एक उन्वान फिक्स होता है, ठीक है। जैसे कि बिजली का खम्बा है, उन्वान फिक्स है, यानी कि टाइटल फिक्स है, हाँ बिजली का खम्बा, और जो Nazm लिखा गया है बिजली के खम्बे से रिलेटेड ही लिखा गया है, तो उसी को कहते हैं Nazm. और उसका कोई ना कोई एक मौजू होता है, मतलब उस Nazm लिखने के पीछे की वजह होती है कि क्यों लिखा गया है ये Nazm, ठीक है। इस Nazm के ज़रिए लोगों को क्या बताने की कोशिश की गई, उसी को कहा जाता है थीम, मौजू, ठीक है। और उसका कोई ना कोई एक उन्वान होता है, तो वो कहलाता है क्या? Nazm. I hope आप लोगों को Nazm समझ में आ गया होगा। लेकिन अगर हम लोग gazal की बात करें तो gazal जैसा कि मैं आप लोगों को बताई अरबी ज़ुबान का लफ्ज़ है और ये फ़ारसी से उर्दू में आया है। और gazal का मानी क्या होता है? औरतों से बातें करना या फिर औरतों की बातें करना। यानी कि gazal जो है ना बुनियादी तौर पर इश्किया शायरी की सिन्फ़ है जिसमें ज़्यादातर इश्क व आशिकी की बातें बयान होती है। I hope आप लोगों को समझ में आ गया होगा। gazal क्या है? बुनियादी तौर पर इश्किया शायरी की सिन्फ़ है, यानी कि इश्किया शायरी की एक कैटेगरी है जिसमें ज़्यादातर इश्क व आशिकी की बातें होती हैं। यानी कि gazal लिखने वाला जो शायर होता है वो अपने शेर में ज़्यादातर औरतों की बातें करता है। शेर को पढ़कर ऐसा लगता है कि वो अपने महबूब से बातें कर रहा हो, औरतों से बातें कर रहा हो। तो इसमें क्या होती है, gazal में gazal शेर व शायरी के अंदाज़ में लिखी जाती है और इसमें ज़्यादातर ज़्यादातर इश्क व आशिकी की बातें होती है। अब ऐसा नहीं है कि इसमें किसी और चीज़ की बात नहीं होगी, बेशक होगी। और ये बहुत पहले माना जाता था कि gazal में सिर्फ इश्क आशिकी की बातें होंगी, लेकिन अब मॉडर्न ज़माना आ गया है, जदीद दौर आ गया है। अभी के ज़माने में gazal में सभी तरह के टॉपिक आकर जुड़ गए हैं। अब gazal सिर्फ इश्क आशिकी पर नहीं लिखी जाती है, हर तरह के टॉपिक पर, मतलब ज़िंदगी के हक़ाइक़ पर भी लिखी जाती है, सियासी, समाजी, अखलाकी सभी तरह के मौजू आकर gazal में जुड़ चुके हैं। अब आप लोगों को पता चलेगा कि क्यों nazm aur gazal दोनों टॉपिक को मैं एक साथ पढ़ा रही हूँ। देखिए यहाँ पर आगे पढ़िए, gazal जो है ना इसका कोई एक ख़ास उन्वान या मौजू नहीं होता, बल्कि इसका हर शेर अलग से एक इकाई की हैसियत रखता है। पता चला कुछ?
gazal, gazal का कोई भी एक ख़ास उन्वान या फिर मौजू नहीं होता, मतलब इसका कोई एक टाइटल नहीं होता या फिर इसका एक कोई थीम मौजू नहीं होता। जबकि अगर हम बात करें nazm की तो बताइए क्या nazm में टाइटल होता है? तो बेशक होता है, nazm का टाइटल ही होता है जिसके बेस पर पूरी nazm लिखी गई रहती है, ठीक है। तो nazm का एक उन्वान यानी कि टाइटल होता है, टाइटल देखने को मिलेगा, प्लस इसमें मौजू भी रहता है, थीम मतलब nazm के पीछे nazm के ज़रिए क्या बताने की कोशिश की गई है। तो nazm में उन्वान और टाइटल देखने को मिलता है, रहता ही रहता है, इसमें ज़रूरी है। लेकिन अगर बात करें gazal की तो gazal ठीक nazm का आप यूँ कह सकते हैं अपोजिट होता है, मतलब कि इसमें उन्वान या फिर मौजू नहीं देखने को मिलता है। आप लोग कभी ऐसा सुने हैं कि इस gazal का ये नाम है, gazal का टाइटल ये है? ऐसा नहीं होता है। आप लोग भले ये सुनेंगे कि ये मिर्ज़ा गालिब की gazal है, ये वली दकनी की gazal है, ये मीर तकी मीर की gazal है, ठीक है, ये अमीर खुसरू की gazal है, ठीक है, लेकिन gazal का कोई उन्वान या फिर टाइटल नहीं होता है, ये याद रखना है और यही इम्पॉर्टेंट पॉइंट है, इसको आप लोग हमेशा के लिए अपने जहन में बिठा लीजिए। gazal का कोई भी उन्वान या फिर कोई भी टाइटल नहीं होता है, बल्कि gazal का हर शेर अलग से एक इकाई की हैसियत रखता है। मतलब gazal में जितने भी शेर होते हैं ना, वो अपने आप में एक मतलब मौजू की हैसियत रखते हैं, एक इकाई की हैसियत रखते हैं, ठीक है। मतलब gazal का हर एक शेर का अपना एक मौजू होता है। gazal में कम से कम पाँच शेर होना चाहिए और ज़्यादा की तो कोई तादाद ही नहीं है। तो gazal मतलब ज़्यादा कितना भी शेर लिखा जा सकता है, लेकिन कम से कम gazal में पाँच शेर होनी चाहिए, ठीक है। तो मैं यहाँ पर आप लोगों को ये बताना चाह रही हूँ कि ये तो पता चल गया आप लोगों को कि gazal का कोई भी उन्वान यानी कि कोई भी टाइटल या फिर कोई भी मौजू नहीं होता है, लेकिन gazal के जितने भी शेर होते हैं ना, वो अप हर एक शेर अलग से एक इकाई की हैसियत रखते हैं, यानी कि जितने भी शेर होते हैं हर एक शेर का अपना एक अलग मौजू होता है, वो अपने आप में मुकम्मल एक उन्वान की हैसियत रखते हैं, समझ रहे हैं ना। मतलब ये है कि gazal में मान लीजिए पाँच शेर हैं, तो पहला शेर का मौजू कुछ और होगा, मतलब पहले शेर में जो ख़यालात होगा वो किसी और चीज़ को लेकर हो सकता है। मान लीजिए औरतों की बातें कर दी गई है, मोहब्बत की बातें की गई है पहले शेर में, और वही दूसरे शेर में मौजू बदल जाएगा, दूसरे शेर का मौजू अलग होगा, कहीं ज़िंदगी की हकीकत बयान कर दी गई होगी दूसरे शेर में। तो पहले शेर का मौजू अलग, दूसरे शेर का मौजू अलग, तीसरे शेर का मौजू अलग, यानी कि gazal के जितने भी शेर होते हैं वो अपने आप में एक मौजू की हैसियत रखते हैं, अपने आप में एक इकाई की हैसियत रखते हैं। हर शेर का अपना एक अलग अलग मौजू होता है। gazal का कोई मौजू और कोई उन्वान नहीं होता है, इसका हर एक शेर अपने आप में एक इकाई की हैसियत रखता है, यानी कि उसका कोई ना कोई एक मौजू होता है, हर शेर का अपना अलग मौजू होता है। और यही वजह है, इसी खसूसियत की वजह से gazal जो है ना बाकी असनाफ़ अदब से बिल्कुल मुख्तलिफ़ है, यानी कि जितने भी असनाफ़ अदब है, जितने भी कैटेगरी है, nazm हो गया, मरसिया हो गया, कसीदा हो गया, इन सभी सिन्फ़ से अलग सिन्फ़ है gazal. आप लोग खुद देख सकते हैं ना, gazal का लिखने का तरीका ही अलग है। इसमें उन्वान और मौजू रखना ही नहीं है, ठीक है। और शेर को भी लिखना है ऐसे कि हर शेर का अपना एक अलग मौजू रहे। और आप लोग जानते हैं कि एक शेर में मात्र दो मिसरे होते हैं। ध्यान दीजिएगा ज़रा मेरी बात पर, एक शेर में मात्र दो मिसरे होते हैं और gazal लिखने वाला जो शायर होता है उसको जो अपनी बात कहनी होती है, मतलब जो भी उसके ख़यालात है, ख़यालात को जो ज़ाहिर करना चाहता है, जो भी बात कहना चाहता है, उसको मात्र दो मिसरों के अंदर ही कहना है। दो मिसरों के अंदर अपनी बात को कहने की शर्त होती है शायर को। तो अब वो क्या करेगा, दो मिसरा ही है और दो मिसरे के अंदर ही पूरी बात को कह देनी है जो शायर कहना चाहता है। तो वो इस तरह से मिसरा लिखता है ना, इस तरह से शेर लिखता है कि वो अपनी बात को इशारा में कह देता है, क्योंकि कम लफ्ज़ दो मिसरे में ही पूरी बात को कहनी है। तो इसी वजह से शायर इशाराती तर्ज बयान यानी कि इशाराती अंदाज़ अपनाता है और बात को इशारा में कह देता है, और इसी वजह से मानी के अमकान बढ़ जाते हैं। यानी कि उस शेर को पढ़ने वाले जितने भी लोग हैं ना, वो अपना एक अलग-अलग मतलब मानी निकाल लेते हैं, क्योंकि शेर को इशारा में लिखा गया है, मतलब शेर में जो बात कही गई है वो इशारा में कही गई है, और इशारा का मतलब अलग-अलग लोग अलग-अलग समझ लेते हैं। उस शेर को कोई व्यक्ति आकर पढ़ा तो उस शेर में जो बात इशारा में कही गई है ना, उसका मतलब वो कुछ और निकाल लेगा। कोई दूसरा व्यक्ति पढ़ेगा वो दूसरा ही मतलब निकालेगा, कोई तीसरा व्यक्ति उस शेर को पढ़ेगा तीसरा मतलब निकालेगा, चौथा व्यक्ति पढ़ेगा चौथा मतलब निकालेगा। जितने भी लोग उस शेर को पढ़ेंगे अपना एक अलग-अलग मानी निकाल लेंगे, क्योंकि बात को इशारा में कहा गया है और इशारा में कहने की मजबूरी रहती है शायर को। भाई शायर क्या करे, उसको दो मिसरों में ही अपनी मुकम्मल बात कह देने की शर्त होती है, तो वो क्या करेगा, इशारा में ही ना कहेगा। अब आपको कहा जाए कि आप दो मिसरे में ही शेर व शायरी के अंदाज़ में आप जो भी आपका जो भी ख्यालात है, जो भी आप अभी फील कर पा रहे हैं, ठीक है, जो भी आप बात कहना चाहते हैं, दो मिसरे में शायरी के अंदाज़ में कह दीजिए, तो क्या आप लोग कह पाएंगे? सोचिए कितना कठिन काम होता है। उसी तरह शायर को अपने ख्यालात को, जो भी बात वो कहना चाहता है, उसको दो मिसरों में कह देने की शर्त होती है, तो वो क्या करता है, इशारा के अंदाज़ में कह देता है, मतलब इशाराती अंदाज़ बयान करता है, इशारा में कह देता है, ठीक है। तो आप यूँ कह सकते हैं कि gazal की ये सबसे बड़ी खसूसियत होती है, रमज़ी और इशाराती तर्ज बयान gazal की अहम खसूसियत है। gazal की एक और खसूसियत है इजाज़ व इख्तिसार। इसका भी मतलब वही हुआ, gazal में इख्तिसार होना चाहिए, यानी कि gazal का जो शेर है ज़्यादा लंबा नहीं होना चाहिए, शॉर्ट कट वे अपनाना पड़ता है शायर को। वही बात है, कम लफ्ज़ों का यूज़ करते हुए बहुत कुछ कह देना। तो ये सारी खसूसियत थी gazal की। तो I hope आप लोगों को nazm aur gazal का मतलब समझ में आ गया होगा और दोनों में फ़र्क समझ में आ गया होगा। यही वजह थी कि मैं दोनों को एक साथ आप लोगों को पढ़ाई। nazm में उन्वान और मौजू होता है, लेकिन gazal में कोई उन्वान और कोई मौजू नहीं होता है, बल्कि gazal का हर एक शेर का अपना एक अलग मौजू होता है, ये याद रखना ज़रूरी है और इसीलिए मैं दोनों को एक साथ आप लोगों को पढ़ाई। अब आगे समझ लेते हैं, nazm की बात कर करें हम लोग तो उर्दू की पहली nazm जो है वो चक्की नामा है, जो कि ख्वाजा बंदा नवाज़ गेसी दराज़ द्वारा लिखा गया था। ये चीज़ आप लोगों को भूलना नहीं है, याद कर लीजिए। उर्दू की पहली nazm कौन सी है? चक्की नामा। और ये किसने लिखा है? तो ख्वाजा बंदा नवाज़ गेसू दराज ने। और यहाँ पर मैं nazm की कुछ खसूसियत आप यूँ कह सकते हैं लिख दी हूँ, वज़न, नगमगी और मौसीक़ियत, ये तीन चीज़ों को ध्यान में रखते हुए nazm लिखी जाती है। वज़न, नगमगी और मौसीक़ियत होनी चाहिए, मतलब nazm को इस तरह से लिखी जानी चाहिए कि उसको गाया भी जा सके। ठीक है, अब आते हैं हम लोग gazal पर। gazal में अनासिर तरकीबी को हम लोग समझ लेते हैं। अनासिर तरकीबी का मतलब होता है कि gazal में क्या क्या चीज़ें होनी चाहिए जिसकी वजह से gazal की पहचान हो सके। ठीक है, तो gazal की अनासिर तरकीबी लिख दी हूँ मैं यहाँ पर, मतलब ये सारी चीज़ें gazal में होनी चाहिए तभी उसको gazal कहा जाएगा। ठीक है, तो देखिए अनासिर तरकीबी क्या है, gazal में मतला होना चाहिए, हुस्न मतला, काफ़िया, रदीफ़, मक्ता और यहाँ तक कि तादाद अशार का भी ध्यान रखना चाहिए। तादाद अशार यानी कि अशार, शेर की तादाद का ध्यान। और मैं आप लोगों को बता भी दी हूँ कि gazal में कम से कम पाँच शेर होना ज़रूरी होता है, कम से कम पाँच शेर रहना चाहिए और ज़्यादा की तो कोई लिमिटेशन ही नहीं है, ज़्यादा कितना भी हो सकता है, कम से कम पाँच होना चाहिए। तो अशार की तादाद का भी ध्यान रखना ज़रूरी होता है। प्लस ये सारी चीज़ें होनी चाहिए gazal में, मतला, हुस्न मतला, काफ़िया, रदीफ़, मक्ता, ये सब क्या होता है मैं आप लोगों को ऑलरेडी बता चुकी हूँ, ठीक, इसके पहले वाले वीडियो में। अगर आप लोग नहीं देखे हैं तो ज़रूर देख लीजिएगा। और अगर आप लोगों को ढूंढने में दिक्कत हो रही है तो मैं उस वीडियो का लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दी हूँ, आप लोग क्लिक करके देख सकते हैं और आसानी से वहाँ पर एकदम डीपली बताई हूँ कि मतला, हुस्न मतला, काफ़िया, रदीफ़ ये सब क्या होता है एकदम डीपली, तो आप लोग देख लीजिएगा, एक परसेंट भी कंफ्यूजन नहीं होगा। और जो लोग देख लिए हैं उनको तो भाई बल्ले बल्ले हैं, उनको समझ में तो आ ही रहा होगा कि मतलब हुस्न मतला किसे कहते हैं। और आप लोग कमेंट में लिख कर भी बताइएगा कि आप लोग देख लिए हैं कि नहीं। चलिए आज के इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं। अगर आप लोग यहाँ तक स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, ले लीजिए फटाफट स्क्रीनशॉट। तो चलिए इसी के साथ मैं आप सभी लोगों से विदा लेती हूँ और I hope आप लोग लाइक शेयर ज़रूर कर दिए होंगे। जो कुछ भी मैं आप लोगों को समझाई, gazal nazm समझ में आया है, दोनों में फ़र्क समझ में आया, एकदम बेहतरीन ढंग से समझ में आया, तो कमेंट में लिख कर ज़रूर बताइएगा कि हाँ हमें समझ में आ गया, ताकि हमें भी तो पता चलेगा कि आप लोग को समझ में आया है कि नहीं। ठीक है, और साथ साथ वीडियो को शेयर भी कर दीजिएगा आप लोग के कॉन्टैक्ट में जितने भी लोग हैं, पड़ोसी है, दोस्तों, छोटे बड़े भाई बहन, चारों तरफ शेयर कर दीजिए ताकि सभी लोग इस वीडियो का लाभ उठा सकें और सभी लोग इस चीज़ को समझ सकें, क्योंकि इन दोनों टॉपिक में काफ़ी कंफ्यूजन रहता है। तो जितना ज़्यादा हो सके शेयर कर दें। और अगर आप लोग चैनल पर नए नए आए हुए हैं, मेरे वीडियो को पहली बार देख रहे हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा ताकि जब भी वीडियो अपलोड हो नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचे। तो इसीलिए इस तरह की उर्दू के शानदार, मज़ेदार और हमेशा उर्दू के ज़बरदस्त ट्रिक और कंटेंट लेकर मैं आती ही रहती हूँ। तो इस तरह के वीडियोस का नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ज़रूरी होता है, तो सब्सक्राइब करके ज़रूर रख लें अगर आप लोग चैनल पर नए नए आए हुए हैं तो। और पहले से सब्सक्राइब किए हैं तो लाइक शेयर आप लोग सिर्फ कर दीजिएगा। ठीक है, चलिए फिर मिलेंगे अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।